Please subscribe this channel and click on bell icon for all video notification. You will get all video notifications and ready to watch.
नमस्कार मित्रों, मैं Anil kumar Seth, astrology, vastu and numerology expert. आज हम कर्क राशि का वीडियो लेके आए हैं। उनका जो गुरु मार्गी हुआ है उसके ऊपर क्या इम्पैक्ट आपके ऊपर पड़ने वाला है। देखिए, कर्क राशि का जो गुरु मार्गी हुआ है, गुरु जो है आपका सिक्स्थ हाउस से ट्रांजिट कर रहा है धनु राशि में, और राहु केतु ऑलरेडी 23 सितंबर को गुरु के चुंबल से निकल चुके हैं। गुरु पर अभी किसी भी अशुभ ग्रह की दृष्टि नहीं है, ना राहु की है ना शनि की है। तो गुरु अब बहुत कंफर्टेबल जोन में चल रहा है। तो कर्क राशि के ऊपर इसका बहुत ही पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ने वाला है, क्योंकि गुरु ऑलरेडी आपके सिक्स्थ हाउस में चल रहा है, स्वयं की राशि में, धनु राशि में चल रहा है। गुरु का जो धनु राशि में जो आपका मार्गी होना अपने आप में एक पॉजिटिव साइन है, क्योंकि स्वयं की राशि में सिक्स हाउस में आपकी आपके जो दृष्टियों को, जो यानी कि पाँचवीं, सातवीं और नौवीं दृष्टि को देख रहा है, वो इसकी बहुत अमृत दृष्टियाँ होती हैं। गुरु जिस भाव में बैठता है उस भाव की हानि करता है, लेकिन शनि जिस भाव में बैठता है उस भाव की वृद्धि करता है। तो गुरु जो इसका जो पॉजिटिव मूवमेंट शुरू हुआ है वो 23 सितंबर से लेके 18 नवंबर 2020 तक चलेगा। उसके बाद गुरु Makar rashi में प्रवेश करेगा। गुरु की पांचवी दृष्टि आपकी सीधी टेंथ हाउस पे जा रही है, आपके जॉब प्रोफेशन में इम्प्रूवमेंट लेके आ रहा है, आपका रुका हुआ काम शुरू हो गया है कर्क राशि वालों का। और दूसरी बात यह कि मंगल के साथ इसकी दृष्टि संपर्क होने से, मंगल यानी कि स्वयं राशि में टेंथ हाउस में चल रहा है, तो आप अगर किसी गाड़ियों का काम, हॉस्पिटैलिटी का काम या और भी अगर कोई बिज़नेस करते हैं तो उसमें भी काफ़ी इम्प्रूवमेंट गुरु ने स्टार्ट करना शुरू कर दिया है। अब गुरु की जो सातवीं दृष्टि है आपकी मिथुन राशि पर ट्वेल्थ हाउस पर जा रही है। ट्वेल्थ हाउस जो होता है आपकी यात्राओं का है, एक्सपेंस का है, इन्वेस्टमेंट का है। गुरु की जो मिथुन राशि पर दृष्टि जा रही है, मिथुन राशि जो होती है बुध प्रधान राशि होती है, तो कम्युनिकेशंस में, आईटी में आपका सॉफ्टवेयर यानी कि जितनी भी आपकी टेक्नोलॉजी की चीज़ें हैं उसको आप अडॉप्ट करना शुरू आपने कर दिया है। क्योंकि गुरु की दृष्टि जब भी बुध के खाने में जाती है तो हम लोग इस टेक्नोलॉजी के द्वारा अपने बिज़नेस को इम्प्रूवमेंट करने की कोशिश करते हैं। तो उस टेक्नोलॉजी का भरपूर आपको यहाँ पर गुरु सपोर्ट देने वाला है, क्योंकि बुध भी एक शुभ प्लेनेट है। और दूसरी बात यह है कि दूसरे शहरों की यात्रा भी आपकी सामने आ रही है।
आप यात्रा के द्वारा अब आपका बिजनेस भी प्रमोशन गुरु दे रहा है और कंपटीशन से भी विनिंग कर रहा है, क्योंकि सिक्स हाउस कंपटीशन का होता है। जैसे आप अपने व्यापार में कंपटीशन के द्वारा आपको व्यापार में भी उन्नति देखने को मिलेगी। जो गुरु की अगली दृष्टि है, नौवीं दृष्टि, वो सिंह राशि पर आपके सेकंड हाउस पर जारी है। सिंह राशि पर आपकी गुरु की दृष्टि होने से आपका जो सेकंड हाउस है वो आपको धन अचानक से मिल सकता है, आपके परिवार में आपको सपोर्ट मिलेगी। दूसरी बात यह है कि सरकारी कामों से आपको लाभ मिलेगा, क्योंकि सिंह राशि जो होती है सरकारी कामों के साथ लिंक मानी जाती है। जो लोग कोई टेंडर वगैरह भरना चाहते हैं आइटमों का, उनके लिए कर्क राशि वालों के लिए सरकारी कामों के लिए ये टाइम खुल चुका है। और सिंह राशि जो आपकी सेकंड हाउस की है, आप जैसे कॉपर का काम करते हैं या कोई सूरज से रिलेटेड चीज़ों का काम करते हैं, जैसे गेहूं का काम भी, वीट का भी काम, जो भी सूर्य की चीज़ें हैं जैसे जैगरी हो गया, इन चीज़ों में भी आपकी गुरु यहाँ पर बढ़ोतरी करने वाला है। और इस इन कामों से भी आपको काफ़ी बेनिफिट्स, क्योंकि सेकंड हाउस धन का भी होता है और धन आपको अर्जित होने वाला है। पिता की तरफ से आपको पूरी सपोर्ट रहेगी, पिता से आशीर्वाद भी मिलेगा, क्योंकि सेकंड हाउस का जो लॉर्ड है वो सिंह राशि है और सूर्य भगवान की अगर आप साथ में आराधना करते हैं तो गुरु का प्रभाव और पॉजिटिव आपके ऊपर पड़ेगा। जो गुरु की दूसरी राशि है, राशि है वो आपकी नाइन्थ हाउस की राशि है। देखिए भाग्य की राशि है, भाग्य की राशि से आपका लॉर्ड जो है वो सिक्स्थ हाउस में चल रहा है और नाइन्थ हाउस का लॉर्ड जब सिक्स हाउस में जा, जाता है तो आपको धार्मिक चीज़ों में भी काफ़ी बढ़ोतरी करेगा और धर्म के कार्य में भी रुचि होने से आपके भाग्य में भी काफ़ी बढ़ोतरी लेके आएगा। पिता की सेहत में भी ये सुधार करेगा। तो गुरु का ये जो ट्रांजिट है आपके लिए काफ़ी अच्छा है। मार्गी होना आपके लिए शुभ है। गुरु स्वयं की राशि में चल रहा है। अगला जो 18 नवंबर के बाद योग बनेगा वो शनि के साथ सेवन्थ हाउस में आपका बनेगा। सेवन्थ हाउस में इससे भी अच्छा आपको फल मिलेगा क्योंकि केंद्र में आ जाएगा और आपके लगन राशि को देखेगा तो उसकी वीडियो अलग से आपको आगे चलकर बताएंगे कैलकुलेशन। तो ये जो योग है आपके लिए बहुत अच्छा है, आप इंजॉय करिए लाइफ में और अपने मेहनत के द्वारा अपने व्यापार को बढ़ा सकते हैं। गुरु के लिए आप गुरु के मंत्रों का जाप भी कर सकते हैं, पीली चीज़ों का धारण भी कर सकते हैं। गुरुवार को आप गुरु महाराज जी को अपना मत्था भी टेक सकते हैं और पीले फूलों का हार अगर आप उनको चढ़ाएं तो आपके जीवन में काफ़ी तरक्की के चांस बनते हैं। तो ये वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइए कर्क राशि वालों को। इसके साथ ही हम आपसे आज्ञा लेते हैं। नमस्कार।